Hello everyone, my name is Imtiyaz Hussain और आज के इस वीडियो में we are going to talk about in a very interesting and important fungus that is about the Agaricus. Agaricus अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूरी दुनिया में अभी तक मोर देन 400 स्पीशीज रिपोर्ट करा है। Agaricus को भी कॉमनली कॉल्ड mushroom और यहाँ पे दो डायग्राम देख सकते हैं, दोनों ही mushroom है आपके, but the first one is really poisonous in nature और इसे एमेनिटा मस्क्यूरिया के नाम से मशहूर है, and second one is Agaricus bisporus जिसे field mushroom भी commonly called, which is edible in nature. तो mushroom के नाम से ये दिमाग में कॉन्सेप्ट मत रखिएगा कि सारे एडिबल होते हैं। नेचर में जितने भी mushroom होते हैं उसमें कुछ रियली पॉइजनस इन नेचर होता है। अबाउट Agaricus में सबसे पहले we will talk about the systematic position यानी क्लासिफिकेशन, फिर ऑकरेंस में we will talk about the habitat और ये नंबर ऑफ species कितने रिपोर्टेड है, और फिर उसके बाद Vegetative structure में we will deal with the primary mycelium क्या होता है, सेकेंडरी माइसीलियम क्या होता है, टर्शरी माइसीलियम कब कहा जाता है, डाइकैरियोटिक कंडीशन क्या होता है, Clamp connection क्या होता है, वो सारा डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद जो मेन फ्रूटिंग बॉडी जो एडिबल होता है, जो हम लोग को एक्चुअल में दिखता है, that we called it in a fruiting body और basidiocarp, उसका पूरा स्ट्रक्चर, उसका डेवलपमेंट, वो सारा डिस्कस करेंगे। Then we will talk about the reproduction की ये जो आपके फंजाई Agaricus है कैसे अपने नंबर को बढ़ाता है, how they reproduce. फिर उसके बाद एक डायग्राम के माध्यम से we will understand the whole life cycle of this Agaricus. Now अगर सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करें तो Agaricus that belongs to division Eumycota, true fungi के अंदर आता है, और सब डिवीजन बेसिडियोमाइकोटिना, इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपके जो सेक्सुअल Reproduction में सेक्स ऑर्गन नहीं बनता, सोमेटोग्रामी के थ्रू होती है, और बेसिडियम के ऊपर बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं। और क्लास हाइमिनोमाइसीट्स के अंदर आता है Agaricus क्योंकि यहाँ पे आपका fruiting body that is present in the form of basidiocarp. Order Agaricales के अंदर आता है Agaricus क्योंकि Agaricus भी आपका saprophytic नेचर होता है और हाइमीनियम में ही आपका गिल्स पाया जाता है। और it belongs to the family Agaricaceae क्योंकि Agaricus में जो फ्रूटिंग बॉडी होती है that can be differentiated into stipe and pilus, और यहाँ पे अनुलस भी प्रेजेंट रहता है, और जीनस हमारा Agaricus. Now occurrence की बात करें तो ऑकरेंस में सबसे पहले नंबर की बात करें, throughout the world 400 species Agaricus के रिपोर्टेड हैं और इंडिया में मोर देन 17 species रिपोर्टेड है। और ये चीज़ याद रखिएगा, Agaricus जो है that are cosmopolitan in distribution. Nutritionally अगर बात करें तो they are saprophytic in nature और ये फीड करता है डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर। हैबिटेट की बात करें तो जहां डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर होता है ना, उसके साथ साथ मॉइस्ट और शेडी प्लेस हो तो ये सबसे फेवरेबल हैबिटेट माना जाता है, यहाँ पे Agaricus आपको ज़्यादा मिल सकता है। और दो हमारे पास species हैं, Agaricus campestris जिसे field mushroom और Agaricus bisporus जिसे हम लोग button mushroom और cultivated mushroom के नाम से ज़्यादा फेमस है। ये जो दोनों mushroom जो हैं that are commonly edible mushroom और कल्टीवेटेड किया जाता है commercially in many parts of the world.
और ये चीज़ याद रखिएगा, जो mushroom हम लोग कहते हैं एक्चुअली जो है ना ये fructification होते, फ्रूटिंग बॉडी होते, जिसे हम लोग कॉमनली कॉल्ड mushroom कहते हैं। और ये चीज़ इस डायग्राम आप देख सकते हैं, इस फ्रूटिंग बॉडी का मैक्सिमम जो हिस्सा, जो स्टार्टिंग जो लाइफ होती है ना, वो सॉइल के नीचे से होती है। और सॉइल के नीचे हमारे पास प्राइमरी माइसिलियम, सेकेंडरी माइसिलियम ये सारा होता है। ये फ्रूटिंग बॉडी हमें बाद में देखने को मिलता है, ये चीज़ याद रखिएगा। और कुछ Agaricus में, कुछ स्पीशीज़ में ये चीज़ भी याद रखिएगा, यहाँ पे जो फ्रूटिंग बॉडी होती है ना, ये जो है आपका that we called it in a fairy rings, क्योंकि this is based on the ancient belief that they mark the path of dancing fairies, जिन्हें हम लोग पैरी परी कहते हैं। ये दोनों इन दो स्पीशीज़ में आपका क्या है, रिंग फॉर्म में आपके जो हैं वो फ्रूटिंग बॉडी देखिए पूरे रिंग फॉर्म में बन के आता है। और हमने अभी तक दो स्पीशीज़ कहा कि जो कि बहुत ही कॉमनली एडिबल होता है, जिसे कमर्शियली प्रोड्यूस करा जाता है, बट नेचर में हमारे पास बहुत ही पॉइजनस mushroom भी प्रेजेंट है हमारा। इसी में आपका सबसे पहला जो यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं एमेनिटा फाइलाइट्स, ये देखिए ये जो mushroom है हाईली पॉइजनस इन नेचर होता है। एमेनिटा मस्क्यूरिया ये mushroom भी हाईली पॉइजनस है। अगर और एक चीज़ है आपका Agaricus जेंथोडर्मा, ये तीनों स्पीशीज जो है ना that are poisonous. तो ये चीज़ याद रखिएगा, mushroom को without proper knowledge, without identification हमें ऐसे कंज्यूम नहीं करना है। Now let's talk about the vegetative structure of Agaricus. Agaricus का जो थैलस होता है जनरली ये बना रहता है tubular hair like structure, we called it in a hyphae, इन्हें हम हाइफी कहते हैं। और जब आप के हाइफी नेट लाइक चेन बनाते हैं we called it in a mycelium. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, तीन तरह के माइसीलियम आपको Agaricus की बॉडी के अंदर Life cycle में देखने को मिलेगा। प्राइमरी माइसीलियम, और सेकंड हमारे पास है सेकेंडरी माइसीलियम, और एक होता है हमारे पास टर्शरी माइसीलियम। अब इस डायग्राम में हम लोग समझते हैं कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी माइसीलियम। सबसे पहले ये चीज़ याद रखिएगा, Agaricus के सॉइल के अंदर जो बेसिडियोस्पोर, जो कि आपकी जो फ्रूटिंग बॉडी बनती है वहाँ से जो निकल के बेसिडियोस्पोर जो बन के आते हैं ना, वो सॉइल के नीचे जो है वो जर्मिनेट करता है। ये बेसिडियोस्पोर जो जर्मिनेट करने के बाद जनरली ये यूनिन्यूक्लिएट के यूनिन्यूक्लिएट होता है, तो यहाँ से जो माइसीलियम या हाइफी निकल के आएगा वो यूनिन्यूक्लिएट होगा। तो जो भी माइसीलियम या जो भी हाइफी आपके बेसिडियोस्पोर से जर्मिनेट करके आए और अगर वो यूनिन्यूक्लिएट हो, उससे हम क्या कहेंगे, प्राइमरी माइसीलियम। अब ये चीज़ याद रखिएगा, प्राइमरी माइसीलियम जो है वो सॉइल के नीचे शॉर्ट पीरियड के लिए सर्वाइव करता है किया। तो प्राइमरी माइसीलियम के सेल जो है आपस में मिलके प्लाज्मोगेमी के थ्रू डाइकैरियोटिक एक हमारे पास सेल बनता है। ये डाइकैरियोटिक सेल जो है थ्रू Clamp connection हमारे पास नेटवर्क लाइक माइसीलियम बनाता है और सारे सेल जो होते हैं उनमें हमारे पास दो न्यूक्लियस होता है, one is from positive, one is from negative. और ये जो माइसीलियम भी सॉइल के नीचे एग्जिस्ट करता है और ये लंबे समय के लिए एग्जिस्ट करेगा and we called it in a secondary mycelium, ये चीज़ याद रखिएगा। और ये सेकेंडरी माइसीलियम जो है लगभग एक या दो साल के लिए सॉइल के नीचे सर्वाइव कर सकता है अगर मॉइस्चर कंटेंट और ऑर्गेनिक मैटर अगर बहुत अच्छा हो।
अब टर्शरी माइसीलियम की बात करें तो कब बनता है? ये सेकेंडरी माइसीलियम जब सॉइल के नीचे ग्रो कर रहा है तो यहाँ पे जब इनके पास ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा हो तो आपस में ट्विस्ट कर जाते हैं सेकेंडरी माइसीलियम सॉइल के सरफेस के जस्ट नीचे। और जब ये ट्विस्ट करके आपके पास क्या बनाते हैं, हाइफल कॉट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, we call it rhizomorph. ये राइजोमॉर्फ rainy season का वेट करते से निकल के एक बटन लाइक स्ट्रक्चर के अंदर आ, बाहर सॉइल के ऊपर निकल के आता है और अल्टीमेटली ये button like structure that will lead to the formation of an a fruiting body, जिसे हम लोग basidiocarp, नीचे वाला पोर्शन स्टॉक और ऊपर वाला पोर्शन जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पाइलस कहते हैं, ये बनाते हैं। और इनकी माइसीलियम जो है वो सॉइल के अबव है। अगेन यहाँ पे माइसीलियम जो है वो डाइकैरियोटिक फेज में होता है, ये चीज़ याद रखिएगा। And this mycelium which is present in the basidiocarp we called it in tertiary mycelium. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, प्लाज्मोगेमी बहुत पहले हो चुका है बट कैरियोगेमी और मियोसिस इसमें बहुत लास्ट में होती है। Now let's talk about in a clamp connection which is very important phenomena Agaricus में और बेसिडियोमाइकोटिना के दूसरे ग्रुप्स में भी ये चीज़ होता है। यहाँ पे डाइकैरियोटिक जो आपका जो फेस होता है ना वो मेंटेन होता है सेकेंडरी माइसीलियम और टर्शरी माइसीलियम का। इस डायग्राम में इंपॉर्टेंस देखिए, ये एक सेल है, मान लीजिए इसने डिवाइड करा, दो न्यूक्लियस पहले डिवीजन होगा तो यहाँ पे हमारे पास टोटल चार न्यूक्लियस क्योंकि ये डाइकैरियोटिक। फिर उसके बाद ये चीज़ है कि जनरली प्लांट के सेंटर में से सेप्टा बनता तो दो सेल बन के यहाँ पे आ गए नो डाउट, मगर यहाँ पे जो दिक्कत क्या हुई, जो हमारे पास सेल होता था उसमें वन पॉजिटिव वन नेगेटिव होता था, यहाँ पे दोनों पॉजिटिव है और इस सेल में दोनों नेगेटिव है, तो ये गड़बड़ हो रहा। इस सेल में हमारा क्या है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, मगर इस सेल में हमारे पास एक ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम क्लैम्प कहते हैं इसका फॉर्मेशन हुआ। That means clamp connection के थ्रू आपका जो है एक्चुअल में जो है dikaryotic phase, one is from positive one is from negative strain maintain होता है। अब इसमें हम लोग समझते हैं ये जो वन बाई वन लिखा हुआ, ये जो मैंने बुक आप लोगों को कहा है कि मैं अभी बताऊंगा उसमें।
तो बीच में मैं अपने बुक के बारे में बताऊं, that is the text book of botany, जिसके वॉल्यूम फर्स्ट में you will get detail about the microbes, cryptogams and gymnosperm. देखिए नो डाउट सारे बुक्स अच्छे होते हैं, ये बुक क्यों यूनिक है मैं ये चीज़ बताऊं। देखिए इस बुक में जितने भी चैप्टर्स हैं या जितने भी हेडिंग्स हैं ना, जो जो भी मेन हेडिंग्स हैं उनके जितने भी एक्सप्लेनेशन है ना वो आप लोगों को बुलेट पॉइंट में आपको पॉइंट वाइज मिलेगा, पूरा पैराग्राफ में कुछ भी नहीं है। That's why it is very unique और जिसका आप लोगों को याद करने में, किसी चीज़ को रिमाइंड करने में, एग्जाम में लिखने के लिए बहुत ही आसानी होगी। और एक चीज़ ये भी है कि यहाँ पे इस बुक का एक्सप्लेनेशन जो है ना मैक्सिमम टॉपिक्स का हिंदी और उर्दू में आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। और this is the I S B N number of this book, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
और इस बुक को अगर आप लोगों को ऑर्डर करना है, ये आप लोगों को ऑनलाइन मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाइए और आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अगर मैं अपने बारे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो गूगल पे सिंपली Imtiyaz Hussain Kargil टाइप करिएगा। जो ही आप इस पर क्लिक करोगे गूगल पे तो आपको ये पेज खुल के आएगा और जो ही आपका फर्स्ट होगा और यहाँ पे जो ही आप इस पर क्लिक करोगे आप लोगों को गूगल स्कॉलर वाला पेज खुल के आएगा। और मोर देन 20 रिसर्च आर्टिकल अभी तक मैंने पब्लिश करा है। और अगर साइटेशन की बात करें तो टिल now आज की डेट क्या है, 17 जून 2022, मोर देन 1200 साइटेशंस हैं। और
Number of this book. आप जानिए Clamp connection इस डायग्राम के माध्यम से। देखिए, सबसे पहले जब डाइकैरियोटिक जो सेल जो होता है ना वो डिवाइड करने के लिए रेडी होता तो वहां से एक पाउच लाइक आउटग्रोथ निकलती है जिसे हम क्या कहते हैं, we called it in a clamp. फिर उसी के साथ साथ ये न्यूक्लियस पॉजिटिव और मान लीजिए ये नेगेटिव स्ट्रेन डिवाइड करता है साइमल्टेनियसली, जिसे हम लोग कंजुगेट डिवीजन कहते हैं। तो हमारे पास चार न्यूक्लियाई एक सेल के अंदर, सेल के अंदर बन गया। फिर इस चार न्यूक्लियाई ऊपर वाला जो दो टू पेयर है जो पॉजिटिव स्ट्रेन के, उसका नीचे वाला न्यूक्लियाई इस पाउच लाइक आउटग्रोथ में चल के आता है। फिर उसके बाद हमारे पास क्या होता है, wall formation in the form of septa. दो वॉल्स बनते हैं, याद रखिएगा। एक वॉल जो है आपका जहां से आपका ब्रिज जो स्टार्ट हुआ था उसके बेस पे बनता है ये वाला, और एक वॉल जो है आपका क्लैम्प के ऊपर बनता है, और that leads to the formation of three cell. This is the terminal binucleate cell, this is the sub terminal cell uninucleate है, and clamp cell is again uninucleate. Later on क्या होता है आपका ये जो क्लैम्प था that ultimately इन ये जो है ना that will जो सब टर्मिनल सेल के साथ मिल जाता है, और इस क्लैम्प में से आपका न्यूक्लियस जो है that will move in the lower sub terminal cell, और ये सेल भी आपका now dikaryote phase बनता है with positive and negative nuclei का। तो अल्टीमेटली हमारे पास ये जो डाइकैरियोटिक फेज जो है, जो जिसमें एक पॉजिटिव एक नेगेटिव का वो जो मेंटेन होता है थ्रू क्लैम्प, इस फिनोमेना को हम लोग clamp connection. Now let's talk about the reproduction. Agaricus generally आपका रिप्रोड्यूस करता है वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल मेथड तीनों इसमें रिपोर्ट है। और यहाँ पे याद रखिएगा वेजिटेटिव जो Reproduction होता है, यहाँ पे हम लोग कमर्शियली या मार्केट में जो हम लोग को mushroom मिलता है या जो घर में हम लोग mushroom ग्रो करते हैं वो वेजिटेटिव मेथड के थ्रू हम प्रोड्यूस करते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं, small pieces of dikaryotic mycelium जिन्हें हम स्पॉन और mushroom सीड कहते हैं, ये आपको मार्केट से मिल सकता है या आप mushroom लैब से कहीं से भी मंगवा सकते हैं। इन small pieces of dikaryotic mycelium जिन्हें mushroom सीड कहते हैं उनको हमें क्या करना है, सोन करना है जहाँ पे हम लोग को mushroom ग्रो करना है। पॉलीथीन बैग हो सकता है या ट्रे हो सकता है जहाँ पे कंपोजिटिंग मटेरियल आपका रेडी हो। उसमें जब रेगुलर इंटरवल पर सोन करने के बाद 20 या 40 दिन के मॉनिटरिंग के बाद आपको ये माइसीलियम बहुत ही वाइग्रसली ग्रो करेगा। फिर यहाँ पे आपको fruiting body in the form of basidiocarp बन के आता है, जिसको हम लोग बाद में काट के मार्केट में बेचते हैं या हम लोग खा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एसेक्सुअल Reproduction. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, Agaricus में एसेक्सुअल Reproduction बहुत ही रेयर होता है, कुछ ही स्पीशीज में रिपोर्टेड है, और ये थ्रू होता है आपका क्लैमिडोस्पोर्स, ओडिया आ कोनिडिया।
और ये ओडिया कोनिडिया कैसे बनता है, सेक्सुअल Reproduction में कैसे हेल्प करता है, इसका डिटेल ऑलरेडी मैंने जनरल करेक्टर में सारा डिस्कस करा हुआ है, इनके क्या-क्या फीचर्स हैं, कैसे बनते हैं। तो अगर किसी ने नहीं देखा तो general character of fungi playlist में जाइए, वहाँ पे आप इसको और अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेक्सुअल Reproduction. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, सारे फंजाई में हमारे पास सेक्सुअल Reproduction जो होता है वो तीन स्टेप्स में होता है। पहले होता है प्लाज्मोगेमी, फिर होता है हमारा कैरियोगेमी और फिर हमारा होता है मियोसिस। यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, Agaricus सिंस सेक्स ऑर्गन यहाँ पे नहीं बनता सेक्सुअल Reproduction में, तो उसे प्लाज्मोगेमी को हम लोग क्या कहते हैं, सोमेटोगेमी। और यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, most of the species are heterothallic, means आपके जो फ्यूजिंग जो दो सेल्स होंगे that coming from two strains, ठीक है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। यहाँ पे ये चीज़ देखिएगा, यहाँ पे हम लोगों का प्लाज्मोगेमी, ये चीज़ याद रखिएगा, Agaricus में बहुत initial stage of the life start होती है। That is the primary mycelium के दो cells which are of different strain, mean दोनों स्पोर जो है वो डिफरेंट है। इनके जो माइसीलियम जो होती है, जिन्हें हम मोनोकैरियोटिक या प्राइमरी माइसीलियम है, वो आपस में फ्यूज कर जाते हैं। फ्यूज करने के बाद ये तो डिजनरेट कर जाता, जो फ्यूजिंग सेल है बाद में जाके दैट विल ग्रो आपके सॉइल के नीचे in the presence of organic matter, बहुत ही लंबे समय के लिए ग्रो करता है। और ये आपका डाइकैरियोटिक माइसीलियम होता है, इन्हें हम सेकेंडरी माइसीलियम कहते हैं। ये प्लाज्मोगेमी इनिशियल स्टेज पे होता है। फिर दैट मीन्स जो आपका कैरियोगेमी और मियोसिस होता है ना, वो लेटर स्टेज में होता है। कब होता है? यहाँ पे आपके जो सेकेंडरी माइसीलियम है ना, वो बहुत तेजी से ग्रो करता है बहुत लंबे समय के लिए। फिर बाद में जब आपका बरसात के सीज़न में या rainy season में ये बटन स्टेज में ऊपर आएगा, वो अल्टीमेटली बहुत ही सफिशिएंट जब मॉइस्चर हो तो वो आपका फ्रूटिंग बॉडी बनाते हैं यहाँ से बटन स्टेज से, that we called it in a basidiocarp. इसी basidiocarp में आपका फिर बाद में जाके आपका कैरियोगेमी और मियोसिस होगा। यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे प्लाज्मोगेमी हुआ, लगभग आपका एक दो साल भी लग सकते हैं, छः महीने भी, वो डिपेंड करता है कि कब आपका basidiocarp बनता है। इस basidiocarp के गिल्स में वहाँ पे एक पोर्शन होता है हमारा, we called it in a hymenium. ये जो गिल्स है आपका, वहाँ पे हमारे पास एक पोर्शन रहता है हाइमीनियम। हाइमीनियम पोर्शन में हमारे पास एक स्ट्रक्चर रहता है, रहता है we called it a basidia. इसी बेसिडिया में आपका कैरियोगेमी होती है। बाद में इसी में मियोसिस होने के बाद हमारे पास चार बेसिडियोस्पोरिक सेल मेंटेन होता है, ऑलरेडी डिस्कस करा है। तो कैरियोगेमी कब होती है? लेटर स्टेज पे होती है, जब आपका फ्रूटिंग बॉडी बनती है, वहां पे यंग बेसिडियम के अंदर होता है, leads to the formation of diploid nucleus. इसी न्यूक्लियस में फिर बाद में आपका मियोसिस के बाद फोर हैप्लॉइड न्यूक्लियस बनेंगे, उसी बेसिडियोस्पोर्स जो है बाद में बन के आएंगे बेसिडियम के ऊपर। दैट मीन्स आपका प्लाज्मोगेमी के बाद आपका फ्रूटिंग बॉडी बनता है in the form of basidiocarp. उसी basidiocarp में बाद में कैरियोगेमी और मियोसिस होती है। तो पहले हम लोग देखते हैं कि basidiocarp फॉर्मेशन, basidiocarp का स्ट्रक्चर डेवलपमेंट।
Now let's talk about the development of basidiocarp. Basidiocarp यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है basidiocarp स्ट्रक्चर, अभी हम लोगों ने Reproduction में डिस्कस करा। इनके अगर डेवलपमेंट की बात करें तो ये सेकेंडरी डाइकैरियोटिक माइसीलिया जो सॉइल के अंदर रहता है वहाँ से बन के आता है। वहाँ पे rhizomorphic portion in the form of white tiny nodes बनता है। ये टीनी नोड्स बाद में आपका बटन फॉर्म में ऊपर सॉइल के सरफेस के ऊपर आता है, we call it in a button, button stage. और जब आपका ड्राई सीजन होगा तो ये आपका partially developed condition button stage as it is रहेगा। जो ही रेनी सीजन आता है आपका तो ये बटन स्टेज जो है बाद में रैपिडली ग्रो करता है और basidiocarp बनाता है। और basidiocarp में हमारे पास क्या होता है, एक स्टीप पोर्शन होता है, एक पाइलस पोर्शन होता है। तो यहाँ पे ये वाला पोर्शन डिस्कस करा हम लोगों ने। जो सेकेंडरी माइसीलियम जो होता है, प्राइमरी माइसीलियम, वो सॉइल के अंदर बहुत लंबे समय के लिए ग्रो करेगा। और जब आपके सॉइल के अंदर ऑर्गेनिक मैटर रिच होता है तो राइजोमॉर्फ ट्विस्ट करके राइजोमॉर्फ बनाते हैं। यही बटन फॉर्म में ऊपर आता है। ये बटन स्टेज रेनी सीजन में that developed into basidiocarp. इसी में फिर आपका बाद में कैरियोगैमी और मियोसिस होती है। तो यहाँ पे यही सेम चीज़ था। ये चीज़ याद रखिएगा, ड्यूरिंग the development basidiocarp में हमारे पास दो स्ट्रक्चर बन के आए, एक स्टिप और एक पाइलस। ड्यूरिंग डेवलपमेंट यह चीज़ याद रखिएगा, ऊपर वाला जो पाइलस पोर्शन जो होता है ना, जो कॉनिकल स्ट्रक्चर, उसमें हमारे पास एक केविटी बन के आती है, we called it in a prelamellar chamber और प्रीलैमिलर केविटी, जिसे हम गिल चैम्बर भी कहते हैं। और यहाँ पे हमारे पास गिल्स बन के आएंगे। ये वाला स्ट्रक्चर आप लोग याद रखिएगा। ये जो आपका केविटी बना, ये वाला, ये प्रीलैमिलर कैविटी आपका गिल चैम्बर, इसी के अंदर आपके गिल्स बन के आएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। और इस गिल स्टार्टिंग में जो होता है ना, आपका जो गिल्स होता है ना, वो एक्सपोज नहीं होता, that are covered with जो आपका स्टीप और पाइलस पोर्शन में मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर एक इसको कवर करता है, जिसे हम व्हील आर पार्शियल विलम कहते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ है कि वीलम आर पार्शियल व्हील, इसको भी याद रखिएगा। और वीलम और पार्शियल व्हील जब आपके स्टिप पोर्शन पर रह जाता है, we called it in annular ring और अनुलस। तो यही सेम स्ट्रक्चर है, बटन स्टेज है, एक ऊपर वाला कॉनिकल स्ट्रक्चर, नीचे यंग स्टीप बन रहा हमारा, ऊपर वाला फिर वहाँ पे हमारे पास कॉनिकल स्ट्रक्चर बना के यहाँ पे केविटी बनेगा, that leads to the formation of, यहाँ पे बाद में हमारे पास गिल्स बन के आएंगे। अगर हम स्ट्रक्चरली अगर डिसाइड करें तो हमारे पास अभी हम लोगों ने कहा कि एक स्टॉक लाइक पोर्शन रहता है स्टीप और ऊपर broad umbrella shape structure, we called it in pilus. और इन्हीं स्टी जो बेस होता है ना, बेस ऑफ पोर्शन पे जो आपका जो फ्रूटिंग बॉडी का, उसमें एक कप लाइक स्ट्रक्चर होती है, we called it in a volva. ठीक है, तो यही सेम चीज़ लिखा हुआ है। अगर स्टीप की बात करें तो नीचे वाला पोर्शन है बेसल पार्ट है और ये फ्लैशी है, थिक और सिलेंड्रिकल होता है, अभी हम लोगों ने जस्ट देखा, और white pinkish, pinkish white colour का होता है। अगर हम सेक्शन कटिंग करेंगे अगर इसका, तो हमारे पास दो तरह के माइसीलियम देखने को मिलता है। सेंटर वाला थोड़ा सा लूज होता है सेंट्रल मेडुला, आउटर वाला थोड़ा सा कॉम्पैक्ट होता है जिसे हम लोग आउटर कॉर्टेक्स कहते हैं। उसी तरह से अगर आप पाइलस की बात करें तो ये ऊपर वाला पोर्शन है, अम्ब्रेला शेप्ड होता है। इसका अगर डायमीटर ऊपर वाले की बात करें अगर इसकी, तो 5 से लेके 12 सेंटीमीटर तक होता है पाइलस का पूरा, ये वेरी करेगा स्पीशीज टू स्पीशीज। और कलर वाइट येलो और लाइट ब्राउन इन कलर वो वेरी करेगा स्पीशीज टू स्पीशीज। और इसी पाइलस के अंदर वाले पोर्शन में केविटी जहाँ पे हमारे पास गिल्स होते हैं, ये वाला, ठीक है, गिल्स होते हैं। और अगर हम गिल स्ट्रिप की बात करें तो यहाँ पे गिल स्ट्रिप जो है अराउंड 300 टू 600 स्ट्रिप्स आपके गिल्स पाए जाएंगे। स्टार्टिंग में ये लाइट पिंक कलर का होगा गिल, बाद में आपका पर्पल कलर बन जाता। अगर हम गिल्स, एक गिल का वर्टिकल सेक्शन कटिंग करें तो ये चीज़ याद रखिएगा, देखिए vertical section of pilus through gill, gill pilus portion का वीएस सेक्शन के थ्रू अगर ऐसे सेक्शन कटिंग करेंगे तो ये आपके गिल जो है ना, इसमें हमें तीन रीजन देखने को मिलता, फर्टाइल रीजन होता है। तो ये एक गिल्स को अगर आप सेक्शन कटिंग करोगे तो तीन स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ट्रॉमा, सब हाइमीनियम और हमारा हाइमीनियम रीजन। और यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, आपके जो ट्रॉमा होता है सेंटर वाला पोर्शन और स्टेराइल होता है। सब हाइमीनियम मैंने अभी ऑलरेडी कहा कि यहाँ पे आइसोडायमेट्रिक सेल्स होते हैं पैरेन्काइमेटस अरेंजमेंट का। और हाइमीनियम पोर्शन जो होता है that is the fertile जो पोर्शन है गिल का, वो यही रीजन है। इसमें हमारे पास दो स्ट्रक्चर होता है, एक बिसीडिया और एक पैराफाइसिस। तो हाइमीनियम रीजन के यहाँ पे हमारे पास ये वाला स्ट्रक्चर आप लोगों को दिख रहा है, that is the basidia, जो कि फर्टाइल पोर्शन होता है। इसी के अंदर हमारा क्या होगा, कैरियोगैमी होती है। पैराफाइसिस जो है वो स्टेराइल होते हैं, क्लब शिफ्ट होता है। ये आपका now development of basidiospore. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, आपके बेसिडियोस्पोर जो है ना हाइमीनियम पोर्शन में बनता है, किसमें, आपके गिल पोर्शन में। यहाँ पे सबसे पहले हाइमीनियम के कुछ सेल जो टर्मिनल सेल होता है ना वो डिफ्रेंशिएट होता है यंग बेसिडियम में, और इसी यंग बेसिडियम में से सारे सेल्स हमारे डाइकैरियोटिक फेस में रहते हैं। हमारे जितने भी माइसीलियम होता है वो हम लोग को ऑलरेडी पता है, बट बेसिडियम सेल्स के अंदर जो डाइकैरियोटिक फेस जो बनता है ना, उसमें जो दो हैप्लॉइड न्यूक्लियाई है वो अल्टीमेटली आपका फ्यूज कर जाता है, means karyogamy takes place in the basidium that leads to the formation of diploid nucleus. फिर डिप्लॉइड न्यूक्लियस के तुरंत बनने के बाद ही हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे मियोसिस प्रोसेस होती है। मियोसिस प्रोसेस में हमारे पास चार हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बन के आएंगे, टू पॉजिटिव एंड टू नेगेटिव। और इसी दौरान हमारे पास फोर हॉर्न शेपेड आउटग्रोथ निकल के आती है, जिन्हें हम स्टिग्मेटा कहते हैं। ये वाला, ये पोर्शन जो आपके बेसिडियम में जब चार हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बना मियोसिस के बाद आउटग्रोथ निकल के आएगा चार, that we called it stigmata. उसी के साथ साथ सेंटर वाले बेसिडियम के सेल में, सेंटर, बेसिडियम के सेंटर सेल में हमारे पास वैक्यूल फॉर्मेशन होती है। ये वैक्यूल के साइज आने वाले दिनों में बढ़ती जाएगी और बढ़ने के कारण जो आपके न्यूक्लियाई है चार haploid nuclei that are push it into the stigmata, और इसी स्टिग्मेटा के टिप के ऊपर पोर्शन अल्टीमेटली यहाँ पे हमारे पास बेसिडियोस्पोर्स बन के आते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ हम लोगों के पास बेसिडियोस्पोर्स बन के आया। यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, स्टिग्मा और बेसिडियोस्पोर्स के, अ, बीच में हमारे पास एक छोटा सा प्रोजेक्शन लाइक स्ट्रक्चर निकल के आता है, we called it in a hilar appendage. और जो बेसिडियोस्पोर्स हमारा यहाँ पे बन के आता है that are usually Oval होता है, थिन वॉल्ट होता है, uninucleate and haploid in nature.
नेक्स्ट है हमारा dispersal and germination of basidiospores. Exact mechanism अभी नहीं पता। ये चीज़ कहा जाता है कि एक वाटर ड्रॉपलेट फॉर्मेशन होती है आपके किस पे, अपीयर्स एट the hilar appendages, और उसी वाटर ड्रॉपलेट के कारण प्रेशर बनता है जिसके कारण आपके सारे जो हमारे बेसिडियोस्पोर्स होता है ना वो that are dispersed. तो यहाँ पे आपके basidiocarp के हाइमीनियम पोर्शन में आपके बेसिडियोस्पोर्स बना, ये अल्टीमेटली आपके हवा में थोड़ी देर के लिए थ्रू एयर करंट दूर दूर तक जाएगा। दूर जाने के बाद सॉइल में गिरेगा, सॉइल के आपके फिर बाद में सॉइल के अंदर ये फिर से जर्मिनेट करके ये पूरा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट करता है। तो ये सारा हम लोगों ने डिस्कस करा। Life cycle की बात करें तो हम लोग को बहुत life cycle यहाँ पे इस डायग्राम के माध्यम से हम लोग देख सकते हैं।
Now let's talk about the
यहाँ पे डायग्राम में हम लोग का फिगर नंबर नाइन लिखा है। एक्चुअली वो बुक में जो मैंने आप लोगों को बताया उसी बुक में फिगर नंबर नाइन है। यहाँ पे इस डायग्राम में देखिएगा, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं Life cycle basidiospore से। बेसिडियोस्पोर्स आपके बेसिडियम के ऊपर बनते हैं। जब ये शट कर जाता है तो सॉइल के नीचे ये जर्मिनेट करेगा। हमें पता है कि बेसिडियोस्पोर्स जो होता है वो यूनिन्यूक्लिएट होता, तो वहाँ से जो माइसीलियम बन के आएगा उसमें सिर्फ एक एक सिंगल न्यूक्लियस होगा, that is monokaryotic mycelium. तो मोनोकैरियोटिक माइसीलियम के मोस्ट ऑफ the Agaricus में फिर आपके दो सेल जो है अपोजिट स्ट्रैंड के वो फ्यूज कर जाते हैं, means plasmogamy takes place at the initial stage of the life cycle in case of Agaricus. फिर प्लाज्मोगेमी के बाद हमारे पास जो सेल बन के आता है that is the dikaryotic cell. वो सेल जो है सॉइल के अंदर बहुत लंबे समय के लिए फ्लोरिश करेगा in the presence of moisture, in the presence of organic matter. फिर फ्लोरिश करने के बाद बाद में हमारे पास एक राइजोमॉर्फिक पोर्शन बनता है सॉइल सरफेस के जस्ट नीचे, हाइफल नॉट जिसे कहते हैं। वो बटन स्टेज में, बटन फॉर्म में आपका सॉइल के ऊपर निकल के आता है और ड्यूरिंग rainy season यही बटन आपका अल्टीमेटली डिफ्रेंशिएट होता है इनटू एन ए फ्रूटिंग बॉडी। नीचे वाला पोर्शन जो होता है cylindrical portion we call it stipe, और ऊपर वाला जो आपका अम्ब्रेला शेप के ब्लैक स्ट्रक्चर होता है we call it in a pilus. फिर इसी के पाइलस का जब हम लोग वर्टिकल सेक्शन कटिंग करेंगे तो आपको गिल्स इस तरह से मिलेगा और हमें पता है कि गिल्स के अंदर तीन रीजन होता है, ट्रॉमा, सब हाइमीनियम और हाइमीनियम। इसी हाइमीनियम पोर्शन में हमारे पास एक टर्मिनल जो सेल वो जो होता है वहाँ पे कुछ सेल डिफ्रेंशिएट होता है बेसिडियम के अंदर। इसी बेसिडियम में आपका ultimately there is an karyogamy. Plasmogamy यहाँ पे हुआ और कैरियोगेमी यहाँ पे होती है और कैरियोगेमी के तुरंत बाद आपका डिप्लॉइड सेल बनेगा। This diploid phase यहाँ पे शॉर्ट पीरियड के लिए आप देखिएगा शॉर्ट पीरियड के लिए होता है और यही डिप्लॉइड सेल अल्टीमेटली तुरंत के आपका मियोसिस होगा। मियोसिस के बाद चार हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बन के आएंगे। इन्हीं चार हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बाद में आपके पास that give rise to four basidiospores. In this way आपका Agaricus का Life cycle चलता है।